Hello students and welcome to my channel Anita Shikasha. आज हम पढ़ेंगे 6th Class की बुक हनी सकल का पोएम की जो सेकंड पोएम है जिसका नाम है The Kite. काइट आप सब लोग जानते हैं, पतंग होती है, पतंग आप लोगों ने उड़ाई भी होगी। और हम लोग पतंग कब उड़ाते हैं? संक्रांत के समय पे हम पूरे आसमान में देखते हैं रंग बिरंगी पतंगें उड़ रही होती हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ये कविता The Kite. और इस कविता के जो पोएट हैं वो हैं हैरी बेन, और उन्होंने इस कविता को कितने खूबसूरत ढंग से हमारे सामने प्रस्तुत किया है। तो चलिए पढ़ें। कविता का नाम है The Kite यानी पतंग। हम सभी पतंग उड़ाना पसंद करते हैं। क्या आपने कभी पतंग उड़ाई है? इस कविता को पढ़कर पतंग को हवा में उड़ते हुए का आप एहसास करेंगे। तो all of us like to fly kites, हम सबको पतंग उड़ाना बहुत पसंद है। Have you ever tried to fly one? कभी आपने उड़ाने की कोशिश करी है पतंग? Read this poem about a kite as it flies in the sky. तो चलिए हम ये पोएम पढ़ते हैं काइट और देखते हैं कि वो किस तरह स्काई का मतलब होता है आसमान में उड़ती है। How bright on the blue is a kite when it's new. तो ब्राइट का मतलब होता है चमकीला, ब्लू यानी नीला आकाश जो है उसके लिए ब्लू वो शब्द का यूज़ किया है। डाइव का मतलब होता है गोते खाना। पहले आपको मैं कुछ डिफ़िकल्ट वर्ड्स बता देती हूँ। ब्राइट का मैंने आपको बताया चमकीला, ब्लू आसमान के लिए यूज़ हुआ है, काइट यानी पतंग, when it is new, new यानी नई, विथ अ डाइव, डाइव का मतलब होता है गोता खाना। जैसे समुद्र के अंदर कोई कूदता है ना ऊपर से नीचे की तरफ, तो डाइव करना उसको बोलते हैं। एंड अ डिप, डिप मतलब होता है नीचे की तरफ जाना, डूबना अंदर की तरफ। इट स्नैप्स इट्स टेल, और स्नैप का मतलब होता है अलग सी तरह की आवाज़ के साथ खिसकना। Then soars like a ship, तो शिप का मतलब क्या होता है? जहाज होता है शिप का मतलब। तो चलिए देखते हैं, how bright on the blue is a kite when it's new with a dive and a dip. It snaps its tail, then soars like a ship with only a sail as over tides of wind it rides. तो ये जो पूरा पैराग्राफ है ये अभी हम इसका मीनिंग पढ़ेंगे। How bright on the blue यानी नीले आसमान में एक पतंग कितनी चमकीली लगती है।
Is a kite when it's new, कब? जब वो बिल्कुल नई नई होती है। With a dive and a dip it snaps its tail, यानी वो गोते खाती हुई दिखाई देती है, कभी नीचे की ओर गोता खाती है, कभी ऊपर की तरफ उठती है, और जो इसकी पूंछ जब हवा में खिसकती है और फड़फड़ाती है तो एक अलग सी आवाज़ आती है। Then soars like a ship, और तब यह जो पतंग है एक जहाज की तरह ऊपर की ओर उठती है। विथ ओनली अ सेल, और ठीक उसी तरह से जब जहाज पानी की लहरों में आगे की ओर बढ़ता है। सेल का मतलब होता है किसी स्थान में वेगपूर्वक जाना, जैसे शिप चलती है ना पानी के अंदर वैसे। और सोर का मतलब होता है हवा में ऊंचे उड़ना, और टेल मतलब होता है पूंछ। As over tides of wind it rides, as over tides of wind it rides, यानी यह पतंग हवा की लहरों पर चढ़कर ऐसे यात्रा करती हुई सी दिखाई देती है। टाइड का मतलब होता है लहरों से उठकर बढ़ना, आगे के ऊपर चलना। Climbs to the crest of a gust and pulls, then seems to rest, rest as wind falls. When string goes slack you wind it back and run until a new breeze blows. तो ये जो अब हम नेक्स्ट पढ़ेंगे क्लाइंब से लेके ब्लोज तक का जो इस पूरे पंक्तियों का हम अर्थ मैं आपको बताती हूँ। इसमें कुछ डिफ़िकल्ट वर्ड्स है, पहले आप उनको देख लीजिए। क्लाइम्स, क्लाइम्स का मतलब होता है चढ़ना। क्रेस्ट, क्रेस्ट का मतलब होता है किस, किसी पहाड़ी या तरंग का शिखर। G U S T, gust, gust का मतलब होता है हवा का झोंका, झोंकोरा। पुल यानी खींचना। सीम्स का मतलब होता है प्रतीत होना। रेस्ट मतलब आराम करना। स्ट्रिंग मतलब होता है डोरी। और ब्रीज का मतलब होता है हवा। और ब्लोज का मतलब होता है हवा का बहना। तो ये जो सारे वर्ड्स हैं इनके मीनिंग्स आप नोट कर लीजिए और अब हम इस पूरी पंक्तियों का मतलब समझते हैं। Climbs to the crest of a gust and pulls, यानी हवा के झोंकोरे के साथ पतंग तरंग के शिखर पर चढ़ती रहती है और अपनी ओर खींचती है। पुल्स मतलब खींचना। Then seems to rest as wind falls, और जैसे ही हवा कम पड़ती है, हवा धीमी पड़ती है, ये ऐसा लगता है, ऐसा प्रतीत होता है कि हवा में वह आराम कर रही है। When string goes slack you wind it back, और जैसे जैसे हवा इसे नीचे की ओर लेकर आती है तब इसकी जो डोरी है वो ढीली हो जाती है। And run until a new breeze blows, और आप देखेंगे इसे फिर से हवा में उठते हुए, इसे तब तक दहाड़ते हुए जब तक कि कोई नई हवा इसे उड़ाकर ऊपर की तरफ ना ले जाए।
And its wings fill and up it goes, how bright on the blue it a kite when it's new, but a ragged thing you never will see when it flaps on a string in the top of a tree. बहुत ही प्यारा वर्णन है। इट्स विंग्स यानी विंग्स किसको कहते हैं? पंख। इट्स विंग्स फिल्स, फिल मतलब होता है भर देना। एंड अप इट गोज यानी इसके जो पंख हैं वो नई हवा से जब भर जाते हैं तो ये कहाँ चलती है? ये ऊपर की तरह, ऊपर की तरफ उड़ने लग जाती है। Goes up. How bright on the blue, और वो जो आसमान है उसके अंदर बहुत ही चमकीली सी दिखाई देती है और नीले आसमान में एकदम पतंग बहुत ही प्रकाशमय सी लगती है। Is a kite when it's new, और ऐसा लगता है जैसे कि वो बिल्कुल नई पतंग हो, नई पतंग की तरह वो चमक रही होती है। But a ragged thing you never will see. Ragged का मतलब होता है ऊबड़ खाबड़, कटा फटा सा होना, कुछ ज़्यादा इस तरह से हो जाना। तो एक ऊबड़ खाबड़ सी बात उस समय हो जाती है, कब हो जाती है? You never will see, आप कभी नहीं देखेंगे। When it flaps on a string in the top of a tree, यानी जब वह पतंग की डोरी में बंधी जो फड़फड़ाती है उस समय जब वह किसी पेड़ की ऊंचाई पर जाके अटक जाती है, यानी पतंग उड़ते उड़ते जब कहीं पर किसी पेड़ में फंस जाती है तो वो फड़फड़ाती हुई सी दिखाई देती है। तो इस प्रकार से हमने ये बहुत ही प्यारी सी जो कविता है इसको पढ़ा और हैरी वैन के द्वारा ये जो कविता लिखी हुई है इसके जो क्वेश्चन आंसर्स हैं वो मैं नेक्स्ट वीडियो में लेके आऊँगी। तब तक आप इस पूरी कविता को एक बार पढ़ के देखिए, इसके जो डिफ़िकल्ट वर्ड्स हैं उनके मीनिंग जो हैं वो याद कीजिए। जैसे स्लैक का मतलब होता है ढीला, ब्रीज का मतलब होता है हवा, ब्लो यानी हवा का बहना, और स्ट्रिंग का मतलब डोरी। ये सब मैंने बताया है चैप्टर के बीच में, दोबारा से बता रही हूँ ताकि थोड़ा बहुत सुन सुन के आपको याद हो जाए। तो चलिए अब मैं चलती हूँ और नेक्स्ट वीडियो में हम इसके क्वेश्चन आंसर्स करेंगे और आपका नेक्स्ट चैप्टर भी पढ़ेंगे। तब तक के लिए have a nice day and prepare well for your exams. और जाने से पहले मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा और कमेंट में लिखिएगा कि आपको कैसी लगी ये कविता। Bye bye and have a nice day. Thank you.